अस्सलाम वालेकुम। तो यार काफ़ी सारे भाइयों का कमेंट था कि अली भाई Redmagic 7s Pro के बारे में बता दें कि आज के टाइम पे हमें इसको लेना चाहिए या नहीं। PUBG में ये डिवाइस 120 fps 3.2 update में सपोर्ट करेगी या नहीं, और इसका पीटीए टैक्स क्या है, इसकी प्राइस क्या है, और ये सारा कुछ इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। या इसी रेंज में आपको जो से आईफोन मिलते हैं वो आपको लेने चाहिए या फिर इसी Redmagic की तरफ ही जाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का प्रोसेसर है, 960 हर्ट्ज़ का आपको टच सैम्पलिंग देखने को मिलता है। अब जिन लोगों को नहीं पता ना कि टच सैम्पलिंग क्या होता है, तो मैं आपको वीडियो के ज़रिए दिखा देता हूँ कि टच सैम्पलिंग कितना मैटर करता है। ओके, तो भाई आपने वीडियो देख ली कि ऊपर वाली जो डिवाइस है ना वो सैमसंग की है, ठीक है, उसमें 240 हर्ट्ज़ टच सैम्पलिंग है, और जो नीचे वाली है वो पोको एफ थ्री है, उसमें 360 हर्ट्ज़ है। अब देखो ज़्यादा टच सैम्पलिंग का फ़र्क भी नहीं है, उसके बावजूद पोको एफ थ्री में रिस्पॉन्स ज़्यादा मिल रहा है क्योंकि टच सैम्पलिंग ज़्यादा है। हाल और जो Redmagic की डिवाइस है, Redmagic ये जो सेवन एस प्रो है, इसमें तो 960 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग है, ठीक है। फिर आप सोच ही सकते हो कि कितना आपको एडवांटेज होगा, ठीक है, मतलब कि स्वाइप रिस्पॉन्स, टच रिस्पॉन्स ये कितना ज़्यादा होगा, और बुलेट कनेक्टिविटी आपकी कैसी होएगी, ठीक है। वैसे तो बुलेट कनेक्टिविटी आपके इंटरनेट पे भी मतलब कि होता है कि इंटरनेट आपका कितना अच्छा है, ठीक है, उस पर भी होता है, लेकिन टच सैम्पलिंग भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो ये Redmagic की डिवाइस आपको पता है ना, ये टच सैम्पलिंग की वजह से ही ज़्यादातर जानी जाती है कि इसमें टच सैम्पलिंग बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और इसके अलावा गेमिंग फ़ीचर्स भी इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। आपको पता है कि सारे किस्म के जो पहले आपको पता है ग्रीन बॉडी या इस तरह के कुछ हैक आते थे ना, वो तो इसमें अपने आप ही अवेलेबल हैं, ठीक है ना। तो इस वजह से टूर्नामेंट्स में ये अलाउ नहीं होती Redmagic की डिवाइस, किसी किसी टूर्नामेंट्स में अलाउ कर देते हैं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा टूर्नामेंट्स मैंने देखे हैं उसमें अलाउ नहीं होती, ठीक है, ये जो Redmagic की डिवाइस होती है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मतलब कि एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं आपको जो एक किसी हैक से कम नहीं होते। और ये लेने के बाद ना लोगों को फ़ाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती। अभी जो लोग फ़ाइलें लगा रहे हैं ना वो तो काफ़ी सारे बैन हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा फ़ाइल्स बिक भी रही हैं, आपको पता है। और इसकी अगर मैं प्राइस की बात करूँ ना Redmagic 7s Pro की, तो ये आपको तकरीबन एक लाख साठ, एक लाख सत्तर, अस्सी हज़ार में आपको तकरीबन नॉन पी टी एम में मिलेगा, ठीक है। डब्बा पैक अगर लेना चाहते हो तो फिर आपको 2 लाख में मिलेगा, ये डब्बा पैक नॉन पी टी ए होगा, लेकिन इनका पी टी ए टैक्स बहुत ज़्यादा कम होता है बाकियों की निस्बत, आईफोन्स की निस्बत। अभी अगर मैं आपको Redmagic 8s Pro का पी टी ए टैक्स बताऊँ तो उसमें आपको तकरीबन 45,000 उसका पी टी ए टैक्स है, ठीक है। और जो Redmagic 9 Pro है उसमें आपको 90,000 के करीब पी टी ए टैक्स देना पड़ता है। बाकियों की निस्बत इसका पी टी ए टैक्स कम होता है, और Redmagic 7s Pro का तो ज़्यादा ही कम होगा क्योंकि ये Redmagic 8s Pro से नीचे वाली डिवाइस है। वैसे टच सैम्पलिंग दोनों का सेम है। Redmagic जो 9 Pro है ना उसमें 2000 हर्ट्ज़ टच सैम्पलिंग मिलता है, जो Redmagic 8s Pro है उसमें आपको 960 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग मिलता है, सेम इसी तरह जिस तरह आपको Redmagic 7s Pro में मिलता है।
अब अगर इसी रेंज में मैं आपको बताऊं जो आईफोन में है, ठीक है, आईफोन 13 प्रो मैक्स इसी रेंज में मिल जाता है, मुझे पता है नॉन पीटीए में वो भी मिलता है, उसका पीटीए टैक्स भी ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन बुलेट कनेक्टिविटी और PUBG परफॉर्मेंस इसकी ज़्यादा है Redmagic 7s Pro की। तो अगर आप क्या बजट है ना, काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि एक लाख अस्सी हज़ार हमारा बजट है, तो आप Redmagic 7s Pro ले लो, ठीक है। इस जैसी परफॉर्मेंस आपको किसी आईफोन में नहीं मिलती। ये जो आपको बताते हैं ना कि आईफोन आईफोन है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये गेमिंग मोबाइल्स होते हैं ना, इनमें बहुत ज़्यादा फीचर्स होते हैं, बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी इसकी अच्छी होती है, कूलिंग फ़ैन आपको मिल जाता है इसमें, ठीक है, गेमिंग ट्रिगर्स मिल जाते हैं। यार जो गेम के लिए डिवाइस बनी है, ठीक है, उसमें ज़ाहिर बात है उसमें परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। और अगर मैं 120 fps की बात करूं कि इसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपको 120 fps देखने को मिलेगा 3.2 अपडेट के बाद या नहीं, तो देखो यार इसमें अभी तक तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको 60 fps देखने को मिलता है, लेकिन यकीन करो यार मुझे पर्सनली मुझे 120 fps से कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। मतलब कि कोई ना कोई जुगाड़ लगा के आपको पता है ये डिवाइस हैंडल तो कर लेगी 120 fps को, ज़ाहिर बात है इतनी ज़्यादा पावरफुल डिवाइस है, इतना ज़्यादा पावरफुल इसमें प्रोसेसर लगाया गया है, गेमिंग डिवाइस है, ईजिली 120 fps को हैंडल कर लेगी, ठीक है ना। तो 90 fps ऑलरेडी लोगों ने कर रखा है जी एफ एक्स लगा के, और अभी से जी एफ एक्स में या किसी भी मतलब कि आपको थर्ड पार्टी में देख लो 120 fps अभी से आना शुरू हो गया। और जो लोग कह रहे हैं कि बैन होता है 90 fps लगाने से या 120 लगाने से, मुझे 4 साल हो गए लगाते हुए, सिर्फ 90 लगाया करो, बाकी चीज़ें ना लगाया करो, आईपैड व्यू फलां, ठीक है। 90 fps सिंपल से या 120 fps अगर आएगा तो जी एफ एक्स से लगाने से ना कोई आईडी बैन नहीं होगी। बाय डिफ़ॉल्ट अगर इसमें ना भी आया तो फिर जी एफ एक्स से ये 120 हो जाएगा इजीली, ठीक है, वो क्योंकि ये इजीली हैंडल कर लेगा 120 fps को। जो भी कंपनी अब PUBG के साथ कोलैब करेगी, PUBG को आपको पता है ना पैसे चाहिए, जो कंपनी जाके कोलैब करेगी वो उसमें 120 fps दे देंगे, ठीक है। जो नहीं करेगी उसमें आपको ना 90 मिलेगा ना 120 मिलेगा, ठीक है। तो अगर ये कर लेते हैं, ठीक है, Redmagic की डिवाइस वाले, तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा 120 fps, नहीं करेंगे तो फिर जी एफ एक्स जिंदाबाद, ठीक है। वो जुगाड़ तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा कम है ना, ठीक है, अगर आप चाहते हो कि पी टी अप्रूव हमें Redmagic की डिवाइस चाहिए, तो फिर आप Redmagic 6s Pro की तरफ चले जाओ, ठीक है। वो आपको 1,60,000 में, 1,50,000 में official P T approve Pakistani markets में मिल जाएगा। या फिर ओ एल एक्स पे भी काफ़ी Redmagic 6s Pro available हैं, ठीक है। वहाँ से अगर आप ऑनलाइन लेते हो, ऑनलाइन तो कभी भी मत लेना, फेस टू फेस जाके ले लेना। अगर आप 1,50,000 दे रहे हो तो आप फेस टू फेस भी जाके ले सकते हो उनसे, ठीक है। बाकी यकीन करो भाई, परफॉर्मेंस में Redmagic की डिवाइस का कोई भी डिवाइस मुकाबला नहीं कर सकती, चाहे वो कोई सा भी आईफोन हो जाए, ठीक है ना। तो ये आपको डिवाइस चिपक के एफ पी एस देगी, आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। टूर्नामेंट्स खेलते हो, टी डी एम खेलते हो, कनेक्टिविटी में कोई भी मसला नहीं करेगी ये डिवाइस, ठीक है। चाहे आप लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो, चाहे आप कंटेंट बनाना चाहते हो, रिकॉर्डिंग के साथ सब कुछ में ओके है ये डिवाइस। और प्राइस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि ये आपको डिवाइस पाकिस्तानी मार्केट्स में अगर आ, की बात करूं तो 1,60,000 में, 1,70,000 में नॉन पी टी ए में आपको मिलेगी Redmagic 7s Pro, ठीक है। और पी टी ए टैक्सीज का तकरीबन 35,000 या 40,000 लगा लो, ठीक है, इतने में ही होगा। और अगर Redmagic 6s Pro की बात करूं, वो भी सेम परफॉर्मेंस है, उसका भी टच सैम्पलिंग आपको 720 हर्ट्ज़ का मिलता है और परफॉर्मेंस में उसमें भी कोई भी कमी नहीं है, ठीक है। वो आपको 1,60,000 में official P T approve Pakistani markets में मिल जाएगा।
बाकी इसके अलावा भी आपका कोई क्वेश्चन हो या कोई बात मुझसे पूछनी हो या कोई बात मुझसे रह गई हो तो वो भी आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। या कोई भी अगर आप डिवाइस ले रहे हो पाकिस्तानी मार्केट से तो एक दफ़ा मुझसे पूछ ज़रूर लेना कि अली भाई हम ये डिवाइस ले रहे हैं, इसको लेना चाहिए या नहीं। इंशाल्लाह जितना भी मुझसे हो सका मैं आपको गाइड कर दूंगा। और अगर आप लोग मेरी सपोर्ट करना चाहते हो, हेल्प करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।